बेटा बहू अपने बेडरूम में बातें कर रहे थे। द्वार खुला होने के कारण उनकी आवाज बाहर कमरे में बैठी मां को भी सुनाई दे रही थी। बेटा बोला, अपने जॉब के कारण हम मां का ध्यान नहीं रख पाएंगे, उनकी देखभाल कौन करेगा, क्यों ना उन्हें वृद्धाश्रम में छोड़ आए। बेटे की बात पर बहू ने जो कहा उसे सुनकर मां की आंखों में आंसू आ गए। बहू बोली, पैसे कमाने के लिए तो पूरी जिंदगी पड़ी है जी, लेकिन माँ का आशीष जितना भी मिले वो कम है। मैं अगर जॉब ना करूं तो कोई बहुत अधिक नुकसान नहीं होगा। इस वक्त माँ के साथ रहना जरूरी है। याद कीजिए, आपके बचपन में ही आपके पिता नहीं रहे और दूसरों के घर घर काम करके आपकी माँ ने आपका पालन पोषण किया, आपको पढ़ाया लिखाया, काबिल बनाया, और आप आज ऐसा बोल रहे हैं। आप कुछ भी कहिए, लेकिन माँ हमारे ही पास रहेगी हमेशा। अंत तक बहू की बातें सुन माँ रोने लगती है और रोती हुई ही पूजा घर में पहुंचती है। भगवान के सामने खड़े होकर कहती है, भगवान आपने मुझे बेटी नहीं दिया, इस वजह से मैं कितनी ही बार मैं आपको भला बुरा कहती रहती थी, लेकिन ऐसी भाग्य लक्ष्मी देने के लिए आपका आभार मैं किस तरह करूं। ऐसी बहू पाकर मेरा तो जीवन सफल हो गया प्रभु। ऐसे ही और पोस्ट देखने के लिए पेज को फॉलो जरूर करें।